प्रशंदर बाहर गए जोड़ा पाट जाते हैं पतलब कहीं तो गहें है तो पता देता हुए कि यगा लाइड रट गया वीच में तो ऐसा वर पुचना की लेक्षा बंद हो है अश्रा एक टाट होचा बंद जब कहीं चाशूबका है ॥ौ कि वोईजार ये प्रॉपर प्रॉपर एक प्रॉब्लम हो गई है पहले से पता देता हूं कि हमारे यहां पर नौ वर्जे से लाइट नहीं है जिसके कालेंड इन्वर्टर से जो सिस्टा में सभी चल रहा है और इन्वर्टर का बैक अपसी फोर अवर्स है तो आई मीन वो कभी भी बंद हो सकता है तो आप लोग ऐसा मत सोचना की लेक्चर बंद होगे कैसे बंद होगे अचानक से इसने पहले से इंफॉर्म कर देता हू ओके आज अज्जू भाय का लेक्चर है सन्ने ठीक है ना तो अगर लाइट अचानक से बंद होता है सिस्टम वगएरा तो फ्लेक्चर कर ले लेंगे और इदी लाइट नहीं आई तो नेक्स लेक्चर भी नहीं होगा जो दो बज़े का है हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल तो कैसे हैं बच्चो माइनेम इस अजे दूबे और वेलकम यौल तो आज हम काफी दिनों के बाद मिल रहे हैं फिजिस को लेकर रहे हैं फिजिस में आज हम बहुत इंपॉर्टन चाप्टर करने वाजू कि आपका है ऑप्टिक्स चाप्टर का आज हम यह सब्सक्राइब और और फिजिस के साथ ही आपका आज फिजिस टू स्टार्ट होने जा रहा है तो आई होप इससे पहले आपने काफी लेक्षिस अटेंट कर ली होगे हो सबके सब भाई अच्छे confident में होंगे और सबको पुरा लेक्ष समझ में आ रहे होंगे I wish कि आज सी जो मैं लेक्षे स्टार्ट करने जा रहा हूं आप भी हमें पुरा सपोर्ड करिया आपको पुरा लेक्षे समझ में में अगए मेरा गारंटी है अजुभाई का गारंटी है अच्छे चाहिए अच्छे बहुत ही प्यार होने वाला बहुत ही मज़दार होने वाला है इसम राप्षिक तरीके से पढ़ाऊंगा फैंटास्टिक अंडरस्टैंग करके दूंगा आपको बस सपोर्ड करिये बाकी बच्चों को इतने फ्रेंड्स इतने लोग को सबको लिश प्रेंड प्रेंड कर दीजे लेक्ट चाल होने जा रहा है स्टार्ट अर्थ प्रफड प्लिस गायश आपने अपने प्रेंड नहीं प्रेंड को आपको और दीजे श्यर मार दीजे दू दूदिस पास्ट और 933 बेरी गुड़ वेरी गूड शुपब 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 थाइंक वरबड़ी और वन रिक्वेस्ट यह कोई भी आपर IPL से रिलेटेर बाते नहीं करेगा इस ठीक है डोंट टॉग अबाओट मैचेज तुम लोग कुछ भी अफ़ाफाइला देते हो बच्च बताओ कैसे हो काफी दिनों के बाद मिले हम लोग स्टार्ट करते हैं मैं बहुत ही कॉन्फिदेंट हूं लेक्टर को लेकर लेकिन आज यार लाइट का थुड़ा इसू हो सकता है आई विस की लाइट का इसू ना हो तरहीं मज़ा आएगा ना कि लाइट का इसू ना हो विकास लाइट के इसू चल रहे दो घंटे से इंवर्टर पर काम चल रहा है आई विस की लेक्टर हो जाए मारा 972, आएट की लाइट आएट को यार 972 पीपल सार वन वाचिं अवहीं और ना होग्या ना बच्छा पाटी अप्टिक्स तोड़ा ना बच्छा कहा पाटी अच्छ्च्छ तोपिक्स टोड़ा इस टोपिक्स ग्रेट आप्टिक्स आज में स्टार्ट करने बच्छा पाटि आप्टिक्स के साथ ठीक है आपको अच्छे से विजिबल हो रहा है वाइट और दिस चलो डास ग्रेट क्या आपको बच्छा यह दिखाए दे रहे कवर आ रहा है हमन्त स्किल में आ रहा है पुरा ओके और ही कुलो स्टार्ट करतें प्यारा सा से स्टिं हमारा ऑपिक्स बचापारी要 को बता दू मैं आपके तीन पार्ट में डिवेजीन है मतलब optics is divided in three parts तो optics में हम क्या क्या पढ़ने वाले optics के अंदर हम सब पहला पढ़ने वाले हैं first हम पढ़ेंगे reflection क्या पढ़ेंगे reflection के बारे में फिर हम बात करेंगे reflection के बारे में reflection के बारे में और last हम बात करेंगे lenses के बारे में kis के बारे में lenses के बारे में optics आपका इन यही टीन चीजों के बारे में बाते करता है तो हमें one by one तीनों कमें क्या करना है reflection reflection and lenses तो पूरा optics आपका इन ही topics पर आपका related है reflection, reflection and lenses के ओपर ठीक है बचापड़ी तो I wish कि आपको पूरा समझ में आए और आज हम क्या करने ओर है today's target आज का target है आज हम पूरा इसका theory understanding करेंगे ठीक है proper formula के साथ chapter पूरा understanding कर लेंगे जब हम कल meet up करेंगे guys तो कल हम इसके related सारे के सारे important MCQ solve करेंगे जो आपके MST CT exams के लिए काफी important रहने वाला है तो आज का lecture आपका concept clearance lecture होने वाला है इस chapter को लेके तो today we are going to clear all the doubts regarding optics so you need to watch focus on this lecture for clearance of the concept मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा अगर मुझे 11th standard के बच्चे देख रहे हैं और 10th standard के बच्चे देख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है और अगर नहीं देख रहे हैं अगर आपका कोई friend 11th में है या 10th में है तो प्लीज उनको भी यह आईडी शेयर कर देजी लेक्चर का विकोज यह जो टॉपिक से बड़ा यह आपका 10th में भी है 11th में भी है और 12th की तो बात दिखा था 12th में तो हाई भई तो यह सब के लि important lecture ठीक है because 11th में आपको ही सब मिलने वाले जो 11th में थे 12th में जाने वाले वह भी यह देखें और जो 12th क्लियर करने वाले हैं उनके लिए तो भाई हम लोग लेकर ही आए तो यह तीनों बच्चों के लिए हैं जो 10th क्लियर करके 11th में जा रहे हैं जो फिलहाल 11th में है 12th में जाने वाले हैं और जो एमेश्टिसीटी एक्जाम देने वाले हैं तो आउड लाइक टेल लोगाइस कि सब के सब बच्चे इसको जरूर दे के इसमें सब आपके कंसेप क्लियर होंगे ठीक है तो प्लीज रिक्वेश्टे सब को बुलाईए ओके श्टार्ट करते हैं प्यारा सससें यहाँ पर लाइट आ रहे है साइथ सी दिस बाहर का बंद कर दीजिए अभी लाइक नहीं आ रहे है ओके गाइस चुलो स्टार्ट करते हैं थमसब सबको बारना है वन पॉइंट टू स्टूडेंस वन पॉइंट टू के स्टूडेंस और वाचिंग सब बाहर निकलेगा अगर आपको चाहिए कितरा मतलब उनके फॉर्म में लेक्षिर अगर आप देखना चाहते तो प्लीज वन के फटाफट करो वन के फटाफट करो वन के फटाफट करो अगर आपको मेरे फॉर्म में लेक्षिर सीगे नॉर्मल चाहिए तो कोई बात नहीं कड़क चाहिए ठुक डूइट फास्ट आप नाइन सिष्टी सिक्स मुझे लग रहा हमारा टार्गेट कंप्लीट हो जाएगा 966 हो जाएगा दुए फास्ट गाइस तो स्टार्ट कर देते फटाफट फट वेट फास्ट वह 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 बात रखी मैं भी आपका जरूर ख्याल रखूंगा आपको जबर्द लेक्चर प्रवाइट करूंगा जिसके अंदर सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम कवर करेंगे ठीक है बच्छा पाटी तो आप लोग से एक दिखिवेस्ट आओ रहे हैं कि आप लोग अपने साथ पेंट कॉपी लेके बैठिए वह सजिस्टिंग यूँ विकॉ लेकिन वह सुनने के लिए और कंसेट क्लियर करने के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहते तो कुछ ऐसे चीजी जो मैं बोलूंगा वाइल टीचिंग तो उसको आप बात सुनके अपने माई की भासा में लिख सकते हो जो भी आपकी माई की भासा हिंदी गुजराती मराथी भुसपुरी अंग्रेजी तो आपको समझ में आना चाहिए इस टॉपिक को लेकर तो उसको फटाफ़ लिख सकते हो राइटिंग अच्छा पना के लिखू खराब बना के लिखू ठीक है फटाक से लिख देने का सन्ने इस टॉपिक पर ये एक्जामपल ठोका है तो इससे आपको आए जब आप रिवाइस करोगे तो आपको फटाक से टॉपिक किलियर हो जाएगा स्टार्ट करते प्यारा से से ठीक है बच्छाबड़े ऑप्टिक्स में हमें रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन और लेंसे गवाल पढ़ना है ठीक है चल आगे ऑप्टिक्स मतलब होत होता क्या है ऑप्टिक्स मतलब होता क्या है बहुत बच्छे को पता भी नहीं होगा ऑप्टिक्स का मतलब होता क्या है तो बच्छाबड़े में बता देता है ऑप्टिक्स मतलब नथिंग बड़ वाट इस काइंड आप्टिक्स को कहते हैं लाइट क्या कहते हैं लाइट कह लेने में एमेस्टी सीटी का ले रहें तो ज्यादा ज्यादा डिटेलिंग करनी जरूरत नहीं है तो फिर बता देतो थोड़ा मुझा चीज आपको जो आपके लिए मतलब पता होना जरूरी है ठीक है पर्ली बात क्या होता है लाइट होता है आपका वनिस लाइट गाइज लाइट क्या होता है अनेच्रॉरल अ नेच्रॉरल एजेंट विच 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 मेक्स जाहिए अ तो सेर्ग जाना cynल इधर में डिटन त्विझ गाँल अ नाइट को इसको औलไग्ट तो लाइट क्या सबागए लाइट एक नेचिल एजंट में विश्डेग्ट विजिऊबल complaint देख मेंग नेचर फिनोमोनल अ व्रस होता है यह आपको पता होना चाहिए इसमें कुछ नोट पार्ड आपको पता होना चाहिए जैसे कि first speed of light क्या होता है speed of light speed of light क्या हो दिए c is equal to 3 into 10 the power 8 meter वा की निचे वा second वा this is the speed of light Anderson रखेगा और या चीश रखेगा दर लेचे लोफ था नेचे गया नेचे लोफ दर नीचे लोफ दर नेचे लोफ लाइट लोफ लोफ इस ट्रांस वर्स हमें इसा लाइट किस फरं में चलता है ट्रांस्वेर्स फरं में चलता है ट्रांस्वेर्स मतलब है स VAR T टीक है यह चीदि यह अंद रखेगा understood guys चल आगे बटते हैं third point बता देता हूं मैं आपको third point the propagation of light ऐसा अब सकते हो when light propagate light propagates light propagates in the form of I suppose the light propagate in straight line path like propagates in straight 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 line path light कैसे चलता है straight चलता है तो इस बेदे फोर्म में रहता है लेकिन ừaire optics बहुते है चलो आगे बढ़ते हैं लोग क्लाइट ओक है लाइट फार्म्स क्या फोर्म करता है लाइट रीफ्लेक्शन होता है और करना हुए इफ्रेक्षिन को स्ट्राइक नैए करने इए लेकिन हमें तोप्रेक्षा की आपके इंप्टिक्षा थे को स्ट्राइक करना है इपने क्या करता है प्रोपागेट करता है तो रिफ्लेक्षिन रिफ्लेक्षिन करने के फुल चांसे रहते हैं आगे बात करते हैं अब रिफ्लेक्षिन क्या होते हैं बहुत बच्चों को नहीं पता होगा reflection reflection of light भी कह सकते हो क्या कह सकते हो reflection of light तो उसके लिए क्या understanding करना आपको जैसे कि suppose सबसे पहले मैं को इसका पुरा एकदम प्रॉपर डाइग्राम के साथ समझाता हो सबसे पहले क्या करो बच्पाटी ऐसा एक इसके ऊपर एक नॉर्मल ड्राइग करना अपको आपको एसा तो ऐसा लैन ड्राइग्र कर दिंगे का इसा है love this is what नौर्मल लाइन इसका नाम दे सकते हूं मद सकते हो to do one thing here, आपको यहाँ पे medium divide करना है, पर में साथ हैं देजिए एक्स वाई के उप्पू, एक्स वाई के उप्पू, उप्पू मन समझता आपको, उपर, उपर, ठीक है, उप्पू, ठीक है, तो एक्स वाई के उप्पू मतलब यह portion, उपर वाला, यह आपका हो गए बिड़ा medium one, क्या होगा, medium one, medium one को physics के language में कैसे symbolize करते हैं, आपको पता है, ऐसा, mu one, क्या बोलते हैं बचापाटी, mu one कहते हैं, और निच्चु की बात करते हैं, xy के निच्चु, xy के निच्चु, ठीक है, तो xy के निच्चु कैसा होगा, पता है, यह आपका medium two होगा, क्या होगा कुलते हैं इस साइन को क्या कहते मू कहते हैं मू कहते है मियू के मीडियम इडिक्स बताता है अब आगे बता दूगा ठीक है? टेशन लालो चलो तो कि प्ते न समझाowy? ex-y के उप्टू medium राए के निच्चू medium 2 इस medium को आप से क्या कहते हैं रेर medium क्या होता था पट्टी? ए हिसे ö चे पट्टी तो 2 एडेर divis कष दो का सबस्क्रक एक संब्रक्ख कि श्योना चो यह होता है कैते हैं डेंचार मीडियम सकते यह प्लसकों कह ले सकते सकते यह होड़ा सा ओध रहता है नहीं थे थीक ने ज्यादा रहता है और इस मीडियम में किया थिकनेश बहुत कम रहता है देंसिटी इसके अंदर कम रहता है तो मैं साथ ध्यान देजिए का रेयर मीडियम में यह मतलब एयर मीडियम को रेयर मीडियम कहते है उसके अंदर देंसिटी जो रहता है यह जो रहता है यह आपका देंस मीडियम रहता है इसके अंदर थिकने ज्यादा होने कोई से यह थोड़ा देंस कहलाता है और यह वाटरों ग्लास इसके बेस्ट इजामपल है आपके देंसर मीडियम के लिए ठीक है इतना आप ध्यान रखेगा तो यह होता है आपका शॉफ्ट मीडियम सॉफ्ट यह होता है हाड हाड यह आपका हाड मीडियम होता है तो प्यार से बहुत प्यार से बड़े प्यार से ठीक है अब इसमें बड़ा हाड होता है इसके अंदर लाइट का व्लोग क्या हो जाता है इसके अंदर मत पटेली में लाइट चलता है लेकिन यहां पर यहां पर पर जो ठीक्साब्र बहुत बहुत है और यह नियम बहुत बहुत सप्ट वह सांब कितना लोग देख रहें भाई 1.3 डास ग्रेट चलो इतना आपको समझ में आ गया होगा अब हम क्या करेंगे बचापाटी अब हम यहां पर एक छोटा सा सोर्स लेंगे यहां पर सोर्स लेंगे तो पिला कलर से ठीक है विपास हमारा जो सन्नी भाईयों पिला कलर में रहते है लेते हमारी दकने पання यहां को यह संदी और सबॉस और एट ज कर एक निकल रहे स्थनीत निकल रहा है वह इसा रहे लैट की यह थे तरो ए हैуса पर टकरर है Light ऐसे जईन फिला निकलते हैं दुनिया भर करी निकलतां यहां पर सुजालिट सकते हो आप कैंडल ले सकते हो ठीक हैं तो दसें सब्सक्राइब और इतना एंगल बनाएगा इसे बोलेंगे इंगल इंसिडेंट अगर रेया फ्लाइट ऐसे आपके टक्रांके और फिर से उसी मेडियम में चला जाता है उसी में स्टब्सक्राइब इचला जाता है तो लाकषि güken इस इस लफ्ले को क्या करें बड़ा बॉंटि क्या क्या प्लेक्श लिए उसी में ऩूपर पर इंसिडेंग इंगल बना थे उतने इंगल पर रिफलेक्शन एंगल बन जाता है फिर इंगल आई जो होता है एक्वल ओता है एंगल आर के in the case of reflection हमेशा ध्यान दीजिएगा always remember this ठीक बड़ा बाड़ी हमेशा ध्यान दीजिएगा जितने एंगल पर light आ रहे है उतने एंगल पर light जा रहे है और light के इस लफड़े को हम क्या कहते है reflection कहते हैं we call this reflection of light इसको अगर हम लोग बात करते हैं एक definition के तोर पर सब definition क्या हो सकता है definition बहुत यह होता है the returning of light rays on the same medium जो लाइट जिस मीडियम में आ रहे ला है उसी मीडियम में जा रहे ला है लाइट के लफड़े को हम क्या कहते है पबलीक वी कॉल रिफ्लेक्शन वी कॉल रिफ्लेक्शन वी कॉल रिफ्लेक्शन हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन सन्नी वाई कर रहे आया और उसी मीडियम में चला गया ठीक है मतलब हुआ क्या ऐसे लाइट आरे ला है यहां टकरा रहे है और उसी मेरे में फिर से जा रहे लाए तो लाइट की इस लखोड़े को हम क्या करें बढ़ा वी कॉल दिस रिफ्लेक्शिन ओव लाइट पर मिसा ध्यान दिजीगा जब ऐसा रिफ्लेक्शन होता है तो यहां जो इंगल बनता हूं से अंगल और रिफ्लेक्शन कहते है ठीक आपका रिफ्लेक्शन क्या हो गया रिफ्लेक्शन हो गया तो रिफ्लेक्शन क्या हो गया रिफ्लेक्शन हो गया तो रिफ्लेक्शन क्या होता है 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 रिफ्लेक् उसे मपपशनर करना तो अम यह जाना ही तो USA को Sabdo और नहीं जाता है तो सवाज तो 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 नीचे वाल्प्रज़वेप। कर रहे टकरा द Aunque reflect हो गया तो इस तो ही वें ऊदिजे घर साथ मिडियम और नीचे मीडियुं मैडियम होता है है ठीक है थोड़ा हाड होता है बहुत हाड होता है तो इसमें जो लाइट होता है बहुत प्यार से बहुत प्यार से फ्लो करता है और इसमें जो लाइट होता है भाई उसको फ्लो करने के लिए थोड़ा सा मसकत करना पड़ता है उसको थोड़ा सा मतलब हो सकते हो थोड़ा सा प्रॉब्लम् पड़ता ह। मैं आपको इसा कि महल आपकोước कक्लिशन देता हूं मूझा वियर मिडियम है और यहां का वॉह इका कोई है फुला मैदान मतलब बोल सकते ओपन ग्राउड ओपन घ्राउड ठीक है और यह क्या समझा कोई सी है समस्तियों सी समुंदर कोई बीच है पानी भरा हुआ है ठीक है मतलब थुरा पानी भरा एतना पानी भरा है अपने नीत घुटने तर ठीक है ऐसा है तो भाई साहब मैं वह कंडिशन बता देता हूं ठीक है यह मालों आपका मीडियम वह है यह अब का मीडियम है और या मीडियम इन है या मीडियम फैंब छलोBE आपको समझा देता हूं प्रैक्टिकल एक्जांपल के साथ यहां पर अपने बाइय है तिक है अपना आंडिया यहां पर और यहां पर वाई अपना बांडिया थिक है अपना बांडिया वाई यह आंडिया और बांडिया वाई में दोनों में क्या होने वाला रेश होने वाला है क्या होने वाला है तोडने वाला है क्या होने वाला है दोडने वाला है मतलब रन करन वहीं मुझे बताईए, who will win the race, कौन दोड़ेगा जादा, और कौन समुने टार्गेट है, this is the target, फिनिसिंग लाइन है, कौन अपने फिनिसिंग लाइन तक जल्दी पहुंचेगा, who will win the race, अपना आंडिया या अपना बांडिया, चलो बताओ पबलिक, फटा फट बताओ, लोगर बताओ, वई से अगर आपको समझ में आ गया, तो वई से आपका light के भी case में होता है, अगर आपने यहाँ पर correct answer दे दिया, तो light के भी case में आप समझ जाओगे, light के case में क्या होता है, चलो मझे बताओ, लोगर संगा पबलिक चला, लेक गड़ाक सुपब क्या वाद सबके सब आंडिया का इंसर कर क्यों भाई क्यों आंडिया क्यों क्यों कि आंडिया के ऊपर दोड़ते समय कम प्रेशर रहेगा लेकिन बांडिया को दोड़ते समय एक तो एर प्रेशर तो रहे गई लेकिन उसके साथ नीचे से वाटर प्रे दोडने में पीछी हो जाएगा क्यों कि इसको पर वाटर का इफेक्ट पड़ेगा प्रेसर पड़ेगा आपोजिंग फोर्स की रेट करेगा वाटर इसके ऊपर कि उतना तेज नहीं दोड़ पाएगा बांडिया और अंडिया तो ऐसी बच्चा पाटि यहां पर होता है यहां पर यह मेडियम में फ्लों हमेशा आसान रहता है लेकिन इधर आने में फ्लों में उसकी मम्मी यादा आ जÁती है तो इसको फ्लों बंद्र फ्लों करने में मैं अधर भूह रिफ्रेक्शन करना है तो मम्मी लाइक ऐसा उसको रोना आ जाता है को कि यहां पर ऐसा हो जाता है कि यह तुरह हाड में रहता है और इस मीडियम में जो स्पीडव प्लाइट होता है वो भी इक्व टू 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 इंटू टा पावर एट मिटर वा कि रिषवा सेकेंड वा रहता है इस पीड क्या रहता है पास्त रहता है आरि to this इसमें जो रहता है लाइट का स्पीट क्या रहता है स्लो हो जाता है स्लो होने का रीजन क्या बच्छा पाटी क्योंकि यह में डेंसिटी क्या रहता है डेंसिटी क्या रहता है डेंसिटी हाई रहता है और इसके अंदर क्या रहता है डेंसिटी क्योंकि रहता है वह लो रहत है क्या रहता है लो डेंसिटी रहता है किसका यहां पर जो मीडियम का डेंसिटी है लो रहता है इसलिए आपर स्पीड फास्ट रहता है इसका स्पीड क्या रहता है यह हमेशा कॉंस्टेंट रहता है इसलिए इसको सी से सिंबॉल करते हैं यह हमेशा कॉंस्टेंट नहीं रहत विलोसिटी बताता है सेकंड मीडियम का विलोसिटी हमेशा ध्यान देजेगा यह होता है और फ्रस्स मीडियम का जो होता है यह होता है तो यही जो आपका एयर का भी यही स्पीड होता है और वैक्यू मीडियम में भी यही स्पीड होता है थ्री इंटु टेंद पाउर एक सुपब सुपब आगे बढ़ते हैं अब हम बात करते हैं रिफ्रेक्शन का क्या बात करते हैं रिफ्रेक्शन का रिफ्रेक्शन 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 ओफ लाइट क्या होता है उसके ऐसे से एक ऐसा सर्फेस धॉयंग करने इडाइच यहाँ पर पुट करने ě यहां पर नॉर्मall डालन…? नॉर्मल यह सर्फेस मीडिया हो जाए मोगा यह आपका मीडियम हो जाएंग चलो ऑर आपका मीडियम उ होम जाए Presidad ंचर कि इतरम veggie . गी राटर ले सकते हो यौ फिर 600 ग्लास मीडियूम सकते हो ठीक है हमें साध्यान दीजीगा Weग्मारा सन्नी भाई को सब लोग जांते होगे आप्स्प को फोई अच्छे जानता हो कोई चुप चुपके जांता होनी-जानती सब कोई होंगे ठीक है , अपना प Agriculture बस sparण समय करते है यहां सनी बाइट आपना एक टौड़ दिया है डाकलया है यहां पर एंगल बनाया इंगल आई यहां लाट इंसीड़ेन्ट होगा सपोजड रे आपका करांग के यहां से सेंट में चला गया नहीं तो यहां पर आपका क्या हो गया रीफ्रेक्शन हो गया यह ध्यान दीजहीं का, यह होता बच्चा पाटी क्या एंगल औप एंगल ओफ इंसीडेंट कहते हैं यह रिफ्रेक्षिन भी कहते है हमेशा ध्यान दीजीए का हंडर्ड़ परसल्ड हमेशा मतलब रिफ्रेक्ट नहीं होता सीधा ठीक है कुछ लाइट जो होते सीधे जाते है यह मतलब और करते हैं त स्कार्ट नर्मल जाता है तो आपका रीफ्रेक्ष संब से रहता है यह झाय धिया तो ऐसे स्ट्रेट जाता और उसे हम क्या कहते है we call this what इसको हम कहते है deviation angle क्या कहते है deviation angle कहते है deviation angle क्योंकि पूरा light क्या होता है पूरा मतलब reflect नहीं होता है कुछ amount of light सीधा चला जाता है कुछ मतलब एक दो person light तो उसे कहते है इतना ध्यान दिजीगा तो reflection क्या हो गया में the light is passing from one medium to the second medium मतलब सन्नी भाई कर रहे एक medium से आके second medium में जाता है पत्तु अन्य भाई कर रहे एक medium से आके second medium में जाता है और light के लखड़े को हम क्या कहते है reflection कहते है क्या कहते है पभली वी कॉल देस by the reference or we call this 21nd we call this refraction we call this refraction we call the reflexes the reflection when the light is passing from one medium to the second medium थेस इस कॉल reflexes of light यहां पर क्या हो दा यहां पर हमने कोई transparent medium नागा जा पर light एक medium second medium आसानी से च्या जाता है तो light के इस लखड़े को हम कहते है reflection of light कहते हैं थोल चुन और लाइट इसको रिप्रेक्षिन ओफ लाइट इसको रिफ्रेक्षिन पर लाइट कहते हैं ध्यान दीजिए घड है और यह हमेसा च्व थापका यह होता है ठीटा जी इसको अच्छाल-गलांसिंग क्या कहते हैं ग्लांसिंग ग्लांसिंग एंगल वै आपको पुरे फिजिक्स में पुरे फिसिक्स में दो कुस्तिन आएंगे कितना प्तिक्स में दो कॉस्टिन थो असकते तो आपको पता ओना भाटा श्रीं तो हमने इतना ध्यां दिया है little medium medium one樂 bishop medium two medium 25 medium one medium medium to upward dec spite motious uhp me check on 6 एपे स्अपी सोपी हाड़ी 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 मैं सना यहमें सा हाड़ होता है कौल हड़ी हाड़ी थीक है आपके लैंग में इस प्कूर्ण विद्थि होता है आपका रूसाफ बिडियम होता है एग स्कदर अंदर लाइट का फ्लो आसानी से होता है तो अगर लाइट एक मीडियम से दुसरे मीडियम में चला जाता है तो लाइट के इस लफड़े को हम क्या कहते है रीफ्रेक्शन कहते है वाट भी कॉल रीफ्रेक्शन और लाइट इतना ध्यान दीजिएगा हमेशा इतना ध्यान दी चला संगल उकर बहुत गर्मी ओर पता हेमंद ने चालू किया है लेकिन विवस्था करके थोड़ा पंक्खा लगा दिया बहुत गर्मी ओर बहुत हाड वाली चालू भाई लेक्चर कैसा जा रहा आप लोग को भूले तो एक नंबर लो है मन को मिले पर दया आ गया है उन्होंने टीशू लाया क्या लाया टीशू थाइंग क्यूं है मंत लाइट तुनिया अब हाड वाली गर्मी आई ए गर्मी क्यों बढ़ गया पता आपको क्योंकि हमारे विस्टन सखेंगी क्यों अब कर दो मिन भाड़े लिए काली बुरा हूं यार बच्चे मोलिंगे जिला गर्मी कितनी लपड़ परीं कि सरकाले ओक घिलो और और गए टॉपिक जल्दी कवर उबड़ा यह बहुत खतरनाग टॉपिक है आपको इजी लग रहा तो बहुत अच्छी वात है वोगि बच्चे इसको स्कीप कर देते अगर आपने इसका पोर्षन देखेंगे 11 स्टेंडर में भाई साथ इतना गंदा से लेवस दिया है ना क्या लेंगे और कल इसके एमसी को फोड़ेंगे ठीक है कल एमसी की फोड़ेंगे कहके लेंगे कल ठीक है जबर्दस ठोको यार ठोको 1.3 टोका आप लोगों ने ठोकने में आप लोग बोग पीछे हो जाते हो हमेसा थ्यान रखना आप उमबई में खुदाई और यूटूब पर पढ़ाई और आप लोग की ठुकाई बंद नहीं होनी चाहिए ठीक है है ठुखो गजब गजब लेवारी सुपब सुपब चलो ठीक है आगे बढ़ते बढ़ा आगे बढ़ते पानी पर लेकर आगे पानी पी लेते हैं तो को या ठोकई ठोको अब कर दो कर दो कि लॉचलो आगे बड़ते हैं पढ़ा पड़ाओ पड़ा कि आजा कि कि इफएक्ट on speed effect on speed of light ऐसा बल सकते आपन effect of बलो effect on speed v wavelength lambda and frequency f अगला topic हमें पढ़ना बचा अगला topic हमें पढ़ना है क्या पढ़ना बढ़ना we have to study what effect हमें इफेक्ट पढ़ना है क्या पढ़ना है effect पढ़ना है एक सेकेंद थोड़ा सा फूर आ रहा है effect on speed wavelength and frequency यह हमें क्या पनना है effect पनना है speed के उपर effect पनना है हमें frequency के उपर effect पनना है wavelength के उपर effect पनना है इसके वेसे due to due to reflection due to reflection है हमें यह पढ़ना है तो इसमें फर्स लिकेंगे हम लोग फर्स लिकेंगे जो हमारा speed जो रहता है speed of light तीक है speed of light रहता है वह inversely proportional रहता है किसके density के density के हमें साथ आंद देंसिटी आप ऐसा लिख सकते हैं और और आप ऐसा लिख सकते हैं c1 upon rho ऐसा भी लिख सकते हैं तो density आप d से भी denote कर सकते हैं जो ओरिजिनल वाला जो उसका symbol उससे भी denote कर सकते हैं तो मतलब इसपीड जो होता है डेंसिटी इन्मिए प्र्रोपोर्ट्वनल रहता है इसका मतलब अगर बढ प्रोमिद सब्क्राइब और 但 एक इसपीड गटेगा तो स्पीड घटेір कि अगर डेनसिटी गटेगा तो स्पीड भावीब बढठे इतना दे चीए ते फोर्स पॉइंट किलियर सेखेंड देखेगा नो चेंज फ्रीकवेंशी नो चेंज इर्फ्रीकवेंशी नो चेंज पिए क्लीकेंशी हैं लोगान अब अच्प इफ्रीकुवेंशी अम साढ़ां देख व स्काम हेज़ा ऑons डो चेंज इंद to light का frequency हमेशा क्या रहता है same to same रहता है ठीक है तो no change in frequency थाड़ बात करेंगे हम लोग बच्छा पाटी थाड़ बात करेंगे हम लोग यहाँ पर बात कर सकते हैं कि जो V होता है directly proportional होता है lambda को मतलब जो V मतलब होता है speed या फिसको ऐसा लिख सकते और C proportional to lambda यहाँ पर V और C जो हो speed of light in the first medium and V जो होता है speed of light in the second medium तो इसको इसको denote करने के लिए दिया गया है तो मैंसा ध्यान देगा velocity पर lambda directly depend करता है velocity बढ़ेगा तो wavelength बढ़ेगा तो यह relation होता है इसको ध्यान दीजिएगा ठीक है अगर चौथा बलते हम लोग फॉर्ट लिलते हैं तो by relation by relation we can write we can write हम लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं बड़ा बाड़ी c is equal to f c is equal to f lambda c equal to f lambda और और v equal to f lambda भी लिख सकते हैं इनका relation होता है relation between speak frequency and lambda का क्या होता है c equal to f lambda और v equal to f lambda इसको आप याद रखेगा ठीक है यह आप relation याद रखेगा जैसे आपने sound में याद किया था sound का अगर आपको याद है sound sound chapter में क्या था v equal to new lambda याद है कि नहीं याद है याद है बचा पाटी तो वैसे ही light में भी क्या होता है relation होता है c equal to f lambda यहाँ पर new frequency the sound में यहाँ पर यह frequency light में ठीक है तो याद रखेगा घबराना नहीं ठीक है इसको भी पढ़ेंगे लेकिन जब sound chapter पढ़ेंगे तब तो ध्यान देजेगा हमेशा speed of light क्या होगा यह density को क्या रहता है inversely proportional रहता है ठीक है यह चीज़ ध्यान देजेगा और frequency पर कोई change नहीं आता चाहें वो कोई भी medium घाव मीडियम वन हो चाहें मीडियम टू हो अब मेशा ध्यान देजेगा जो वेला सीटी होता है यह में साथ ध्यान देजेगा तो वेबलेंद बढ़ेगा ठीक है इसको ध्यान रखेगा अगर तीनों का रिलेशन निकालता है तिनों क्या लेंडा या फिर बोलते हो वी क्वाल टू टो एफ लेंडा रखेंगा इसको आप याद करके रखेंगा इसको याद करें दाला मतलब धिंगा लाला डाला इपर इंपॉर्टिंट बहुत भुट आगे आजो पूट करने वाले आप लोगका तो आपको Hersson इंबात करने वाले हमेसा दिखान दिजीगा ऊऊभा एंडव्यक्शन इन रिफ्रेक्षिन परिप्रेक्षण का ये केस है रिफ्रेक्शन का ही केस है ठीक है रिफ्रेक्शन का ही केस है अग बतलब कब अगल ऑफ इंसिडेंट जो जीरो होगा तब वेन वेन समझते हो वेन, वेन बतलब कब, रिफ्रेक्शन के केस में हम कब एंगल, रिफ्रेक्शन के केस में एंगल ओव इंसिदेंट को हम जीरो कब अजूम कर सकते हैं, कुछ बच्चों को यह डाउट रहता है, ठीक है, तो मैंसा ध्यान दीजिएगा, अगर माल लीजिए आपका ऐसा कोई प् यह आपका नॉर्मल लाइन होता है, जो पर्पेंडिकुलर रहता है, प्लेन सर्फेस को, ठीक है, यह आपका नॉर्मल लाइन है, नॉर्मल लाइन, ठीक है, बज़र बाटी, तो अभी देखो, यहाँ पर अगर हमारा सोर्स, अगर हमारा सोर्स यहाँ पर है, यह हमेशा हम को यहां लेते थे ठीक है हमेशा सन्ली भाई को हम यहां लेते थे लेकिन अगर हमने सोर्स को यहां पर ले लिया ठीक है अगर हमने सोर्स को यहां से हटा के सोर्स को हमने यहां ले लिया ठीक है तो अगर हमने सोर्स को यहां ले लिया है तो रिया उफ्लाइट कैसा होगा सीध तुमों अब अफशाप्ट है तो वहाँ पे एंगल office और एंगल of universes क्या हो जाते हैं जीरो क को जूंस किए आते हैं जीरो कि जाते तो इसकेस मैं haar इंगल सलोज भी जीरो कह पूछ शक्ते है इसको याद रखाएगा ठीक है अगला bus इसे मी front of the हो re-fraction के case है reflection के case में हम कब कह सकते हैं कि angle i equal होगा we can say that the angle angle i is equal to angle r angle i is equal to angle हम कब कह सकते हैं वैंदी कैन्से इंग आए इस इपऊल टु अगल आफ इस ऑप गया अबाद कर रही हो सर यह दो बिलकुल पॉसिंवल ही नहीं सर गो नहीं 5 यह तो पॉसिल इसक्ष में केस में होता है किस केस में होता है रिफ्लेक्शन के केस में यह तो आपने रिफ्लेक्शन लिखा है क्या रिफ्लेक्शन में भी एंगल आई इंगल आर इकुल होते हैं जी हां होते हैं उसका एक कंडीशन है उसकंडीशन में अगर वह चीज आ जाता है तो यहां पर भी एंगल आइंगल आर खिए हैं एकोल हो जाते हैं ठीक है आपके पर आप जिस्ट किप किया हो अगर है अगर आप पुरा optics के topics को open करके देखोगे ठीक है तो उसमें काफी कुछ चीजे क्या की गई है delete कर दी गई है ठीक है तो जी ध्यान दीजेगा में लेकिन वह topics को जरूर आपको बताऊंगा जो मुझे लगता है important है आप सब के लिए ठीक है तो उसको attention आप मत लीजेगा तो reflection के case में हम कब अजूम कर सकते हैं वेन वी कैन अजूम आइस एकोल to angular angle of incidence is equal to angle of reflection तुसका condition बचा पांटी इसका condition है condition क्या है तो condition यह है किसा फटाउक सी क्या करने का गप चूप मैंसा plane surface जूम करने का उसका नाम देने का एक्स वाय यह वका हमारा क्या भाई प्लेन राइटिंग गंदी हुए काफी दिन के बाद plane surface ठीक है तो plane surface में हमें पता है क्या करना होता है ऐसे normal line drawing करना होता है चलो कर लिया एम एन नाम दे दिया इसका ठीक है यह हमारा को ने भाई नौर्मल लाइन ठीक है जो में सब परपेंडिकुलर रहता है तो कब कह सकते हैं condition ठीक है कब कह सकते हैं if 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 refractive index if refractive index of second medium medium to is same is same as medium one यह condition कब वैलिड होगा जब यह होगा कब if refractive आ रहे मतलब क्या होता है बचापट रिफ्रेक्टिव इंडेक्स बहुत लोग को refractive index नहीं पता होगा tension ना लो इसके बाद में refractive index ही पढ़ाने वाला हो ठीक है तो फिलाज रिफ्रेक्टिव इंडेक्स करके कुछ तो एक topic होता है मतलब कुछ तो एक चीज होता है जो में आपको बता दूंगा भी refractive index of second medium is same as refractive index of first medium ठीक है बतले में यह पर refractive index of first medium अगर यह case valid रहेगा तो यह आपका equation valid हो जाएगा ठीक है तो इस case में हम कह सकते हैं बड़े प्यार से क्या कह सकते हैं कि यहां से जो आपका सीधा जाएगा सीधा समस्त्य सीधा चला जाएगा मतलब इसके अंदर deviation नहीं होगा मतलब क्या हो गया इंगल आई equal to angle R हो गया लेकिन यह case कब होगा जब refractive index का रहेगा सेम रहेगा मतलब समझाने रिफ्रेक्ट्व इंडेक्स सेम कैसे होता है सर मैं बताता हो रिफ्रेक्ट्व मतलब से कि जितना जितना सौट यह है जितना सौट यह medium है अगर उतना हे सौर्ट यह मिडियम बन जाए एक कंडीशन है बत्ति अब एक सुचते हैं सपोस मोई लो तो हैसे से मां लो अगर जतना सौर्ट मेडियम यह है जितना जितना भाइद हो जाए तो भाई जितने पहले Q पड़ते थे रीक्षं कि क्या पड़ते आए कि इसे प्लें सुर्फेस होता है एससे नॉर्मल होता है और हमारा सो रहता है यहां से घर भेंट हो जाता है ये सीधा नहीं जाता है लेकिन कहाары होता है जब हर रह cigarette ऑख्लाओं ॐधा pro है और ग्लास लेकिन यह थोड़ा सा रहेगा क्या रहेगा डेंस ने अगया ना बेसा पीटिक पार्टिकल इसके अंदर उतनी पार्टिकल की मात्रा इसमें आ जाए तभी आप कह सकते यहां पर नहीं होंगे क्योंकि यहां पर क्या बन जाएगा यहां पर आपका डेविएशन बन जाएगा तो मोस्ट होता है तो मोस्ट केस यह इस this is the most case, यह most case है, most हमेसा ही होता है, सर्फ को केस rare है, रिफ्रैक्शन में, तो यह जो केस बता रहो यह हमारा क्या है, rare है, rare समस्तियो, rare, ठीक है, मतलब क्या होता है, यह मतलब कभी-कभी होने की chances है, condition कभी-कभी हो सकता है, सायध हो सकता है, गर जितना soft medium में इतना soft यह होजाए इतने एंगल हो जैंगे इक्तों टोनों ये इकर यह डिस्प्ले का लाइट बढ़ा देता हूं नहीं नहीं ना तो बहुत हो कैसे क्या बत्चाओ कैसे समझा आप लोग को अंडेस्टूड और नौट सम्झा करें सम्झा सब्सक्राइज था लाइज आप अगयू यह यह संडेश्टूड आप इस अंडर्श्टूड आ रहा है पूर्लियुट शेट वेल डियूड पर आगयू तै आगयू भटते रिफ्रेक्टिंदेग्स क्या बात करते है रिफ्रेक्टिंदेग्स रिफ्रेक्टिव इंडेक्स क्या होता है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स को डिनोट करते हैं म्यू से किसे म्यू से डिनोट करता है जहां देजेगा और रिफ्रेक्टिव इंडेक्स के ऊपर दा ग्रेट स्नेल्स अंकल ने Snell's uncle Snell's law refractive index के ओपर Snell's uncle ने एक अच्छा फॉर्मूला दिया था यह दिया था यह दिया था when the light is passing from one medium to the second medium is form that sign of angle i here and the sign of angle r here aisa formula दिया था when we are going from one medium to the second medium is form the sign of angle i and the sign of angle r यह formula याद रखिएगा किस ने दिया था स्नैल अंकल ने दिया था ठीक है और refractive index से आप mu ऐसा आप क्या कर सकते हो C मतलब उपर के लिए and B मतलब नीचे medium के लिए velocity भी calculate कर सकते हो with respect to the refractive index refractive index क्या होता है refractive index क्या होता है refractive index में समझ जाते हैं लेकिन उनको उनके हिसाब से समझ में नहीं आता है तो मैं बता देता हो refractive index होता क्या है तो बड़ा ध्यान दीजेगा refractive index मतलब क्या refractive index refractive index medium की refractive index में मिडियम की ताकत होती है यह यह होती है यह होती है ना ध्यान देजिका और शीचे को उपर होता है और इतना ध्यान दो refractive index को होता है ठीक है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स हमेशा उस मीडियम का हाई रहता है उस मीडियम का हाई रहता है जिसका डेंसिटी कम रहता है ठीक है उतना ध्यान दिजीगा रिफ्रेक्टिव इंडेक्स उस मीडियम का हाई रहता है जिस मीडियम का डेंसिटी कम रहता है और रिफ्रेक् कम रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ज्यादा और ये बात करना रिफ्रेक्टिव इंडेक्स तो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स कम यह ध्यान रखेगा ठीक है यह ध्यान रखेगा और अपको बता देता हूं नोट करने के लिए नोट करने के लिए रिफ्रेक्टिव इंडेक्स होता होता है वाइलेट वाइलेट कलर का क्या होता है वाइलेट कलर का क्या होता है मैक्सिमम होता है क्या होता है मैक्सिमम होता है और वहीं पर रेड कलर का क्या होता है रेड कलर का होता है के क्या होता है minimum होता है थिकर क्लडिक फैंब का maximum होता है ि क्ल concrete का minimum होता है क्यों कि ध्यान द्याम कर 총 यह क्या हो जाता है इसके अंदर scattering ज्यादा होता है ठीक है में स्कैटर का होता है scattering scattering क्या होता है इसका हाई होता है और इसका scattering क्या होता है इसका scattering इसका scattering क्या होता है लो होता है जिसके वैसे यह क्या होता है इसका wavelength हाई रहता है और इसका wavelength लो रहता है ठीक है क्योंकि यह यह क्या हो जाता है फैल जाता है यह फैलता रहता नहीं है इसलिए यह दूर से भी me दिखाई देता कि यह koji tha नहीं होता है इसका 1 रहता है और इसका वेजलिंध कम रहता है त sakos 123 लेटा नहीं हुड मैं तो ये क्या होता है यहँले प्रोपोसनल रहता है यह रहता है यह जी प्रोपोसनल कर रहता है यह तो यहां त्यों में शिचरट आब आध डिया थ्यानати कर लुग यह तो मियू एकवल होता है formula होता है किसका refractive index with respect to lambda मतलब wavelength को लेकर refractive index में क्या role होता है तो में उपना कर देने का आपको पता चल जाएगा ठीक है यह चीज आपको क्या होना चाहिए पता होना चाहिए ठीक है चलो आगे बढ़ जाते हैं next आगे आजओ आगे आजओ अगे बताताओ आगे बताता हूं आगे बताता हूं एक प्यारा सा questionHey प्यारा सु को 파리 ठीक है एक प्यारा सु स्थुम्स है को समधने मेरे बढ़ता बच्चों्स को लेकिंगों इसकी रिज़मत बतानाया। सब्कों समझने रह चापटी है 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 ओके ठीक है आगे आग्ला हमारा ओक्षोन है मत्ला बच्चोंको हमेशा आने की चांस्थ है को है कि तसस्ट प्रिंशिपल और reversibility principle of reversibility of path of light the path of light ये हमारा का है principle of reversibility of path of light टीक है अगला topic है क्या होता है principle of reversibility जैसे कि माल लीजेए ये हमारा कोई plane surface है दिसस्ट फ्ले इसनी सेड़ी सेर्फेश एक्स वाईσ तीचें एक्स एंवाई यहारा कोई पिरचया किया करते है पर नौर्मल लाइन गर्टें करते थिक लाइन नहीं पगलो लाइट बारते खच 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 तो माल लोग यहां पर क्या होगा एंगल आप इंसिलेंट होगा यह मेशा का रहता है चलो यह हमारा सूर्स ओफ लाइट है यहां से या इसे आ रहे टकरा रहें इंगल है तिक है अगर लाइट यहां से टकरा के और रिफ्रेक्ष्ट करता है और यहां पर मैंने कहीं पर जहां पर रिफ्रेक्षन कर यहां पर क्या बनाएगा इंगल ओफ रिफ्रेक्सर बनाएगा इंगल ओफ रिफ्रेक्सर ठीक है अगर माल लो लाइट ऐसे आ रही है लाइट ऐसे तकरा के निच्चु आ रही है और यहां पर मैंने होस्यारी किया है क्या किया है यहां मैंने मिर लगा दिया क्या लगा दिया लेकिन मैंने आपर एसा लगा दिया मीडिय कि लाइट ऐसी आके यहाँ पर फिर से वही चल रिवर्स जा अपने हैं जा अपनी चल तुब बाइसा ट्राएगा प्रस ट्राके फिर से क्या हो जाएगा अपने फिर से उसी पाथ पर रिटर्ण चला जाएगा थे एसे लफड़े को क्या कहते है एसे लफड़े को कहते है प्रilahiende कर exact ऐसको कहतेव rằng प्रिंसिपल आप रीवर्स हुग्ट है यह सको काथते प्रिंस प्रिंसिपल ऑफ एक आउफ्ला होता है क्या होता है अगर हमारे अहीं में था रहे हैं मतलब ऐसा जा रहा है तो इसको निकालने का फॉर्मिला रहेगा साइन ओफ एंगल आई एंस इंगल रहेगा ठीक है लेकिन अगर हमारा रिया उप्लाइन निच्चु से उप्वू जा रही है ठीक है मतलब पहले कैसा था उप्वू से उप्वू से चाहरे निच्चु उप्वू से निच्ची तो यह ف़र्मूला मतलब आई से नॉर्मली जैसे आ रहा था लेकिन उल्टार्यूर्टों तो निच्चु से उप्वू टिक है निच्चु से उयकू जाएगा तो मतलब ऐसा ओ जाएगा सैकेंड मीडियेंस से फॉर्स मीडियम में second medium से first medium अगर जाएगा तो क्या हो जाएगा इसका उल्टा हो जाएगा तो आपका हो जाएगा sign of angle r वाँपर sign of angle i निच्चू हो जाएगा मतलब same case ने लेकिन उसका उल्टा जाएगा reverse कर देता है ऐसा आप कर सकते हो इसका एक combined formula बता देता हो एक general formula ठीक है general formula बता लेता हूं वन जब जब लाइट एक मीडिन दुसरे मीडियम में जाएगा तो इसका फॉर्मुला बनेगा वन अपॉर जाएगा तो आई उपर नीचे और यहां तो आई नीचे मतलब उल्टा रहते हैं उल्टे को यहां पर आपका इसा मिदन जाएगा अगर उल्टा को नहां होता तो यह और यह सामने नहीं होता। में मुटु उक्वल टू मिवन ऐसा होता लेकिन ऐसा नहीं लिख सकते शर्प खॉल्टा हो जाता है इसलिकला एस यहां दिजिए गा इसलिए आपका रिलेशन बच्चा याद रखिएगा ठीक है इसको याद रखिएगा इसको याद रखिएगा मर्देशामी इसको याद रखिएगा ठीक है है सबको याद करके लेना है चलो बताओ कैसा लगा समझा इतना इस सिकेंड आप लोगों समझा इतना चलो बताओ चलो बताओ जल्दी बताओ इस सब्सक्राइब एस सेकेंड तुरह में डाटा खतम हो रहा है इसका वाइफाइगा पास्वर्ट किया है पुट कर उसके अंदर इसके अच्छाब इसके अच्छाब है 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 फास्ट अइच फाइज फाइज़ फाइज़ वह यह ओ फाइज़ बाई निव इंडेन एरा में फाइज़ चल रहे हैं समय है क्या बात है हम फोगर अपना टाटा खतम कर रहे थे ठोको यार ठोको 1.1 के यार स्टुडेंस वाचिंग ठोको चला बताओ आप तक का समझा कि नहीं समझा चलो सुंग जल्दी बताओ पटाफट बताओ लोकर बताओ गाइस चला संग लोकर पहले बताओ इतना समझा ब्रेक लो सर ब्रेक चाहिए पहले मज़े बताओ अगर आप लोक को समझा तक का टॉपिक तो सबके जब एक हाई बढ़ेंदो अंत एक हाउड बढ़े amraic कि की बताओ मज़े मैं समझ जाऊओंगा soup for unique nj चैट बॉक्स सर स्कैटरिंग का मतलब क्या होता है स्कैटरिंग का मतलब होता है लाइट का फैल ना उसे कहते है स्कैटरिंग क्या होता है स्कैटरिंग जो ब्लू लाइट रहता है वह सबसे आदा स्कैटर करता है क्योंकि आपको पता है लाइट के साथ रंग होते हैं विपक्टुओर अपने spectrum दिखा ओक है एसे मना rainbow रखेगा रेंबो इसको पढ़ा की कुछ मतलब नहीं है रेंबो बहुत चिंदी टॉपिक है रेंबो मतलब साथ कलर होता है और इसके अंदर प्राइमरी रेंबो होता है मैं रेंबो होता है प्राइमरी रेंबो हमेशा नौर्मिल आपको में रेंशी सीजन में दिखाई देगा सेकेंडर रेंबो कभी-कभी दिखाई देगा ठीक है वह सब चीजह इसको पढ़ने कुछ मतलब नहीं है हाट भेजो और हैं हाट भेजो-आए- यार नहीं दिख रहा है प्ले-जेंट मैं हाट चीने में आप लोग को हाट नहीं देख HOW फिर मैं आप लोगको कैमीरे में देख रहा था iç listed box में देख लुआ कि अगर इतना सम चे अ सब करेंगे लाइट आया क्या नहीं अभी लाइट नहीं आया सो पसीना पसीना ले पसीना यह बहुत कजब का पसीना और ठीक है इतना तो कोई मेनत करने में नहीं आता है इतना कि यह मेनत करने में आ रहा है ओके ओके चोड़ी के आपने वो ब्रेक्स चीन थेक है ब्रेक्स देता हो कितने मिनटा प्रेक्स दो अब फाइव मिनिट पास मिलका प्रेक कितना टाइम हो रहा है बारा सत्रा हो रहे हैं ना बारा वीस प्रेज यो गृव कि मैं बारा बाइस प्रेम डाहँगा आप बारा वीश प्रेजियो आउप कि पब्लिक पब्लिक चाहिए सेकेंड हाप में ब्रीक के बाद सब को शेर कर दो यहां वहां जहाँ पर आपर आपनों के आपनों के बाद मिलता हूं अपनों से झाल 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 पेर डिवस्त खूर्त पात। please let me know in the comment box my voice is clear okay kia wat kia wat super sunita ji bata rye sir i am newly batch of 12th so to aap to old batch ke hesaap se deleted portion skip kar rye ho to mtlaaf sir humara newly deleted portion alag hooga na but aap joh abhi newly 12th mein jare right you are going in 12th standard so mein aap ko ii chiz bata djeta ho 12th standard mein aap jare ho to 12th standard ke hesaap se joh is saal ka joh batch rye ga us mein koji bhi deleted topic to nahi ho ne wala agar koji korona ka nya virgin launch na ho to iitna na aap ko betata ho agar koji korona ka koji nya virgin nahi aata market mein to aap loge ke liye ab joh ab tuk sewa sabidhaayeti pahle wale bachyo ke liye deleted portion ki wapko nahi milne wali aapko pura topic pahna padega joh newcomers and 12th standards ke liye joh 12th mein jare hai unko koji bhi topic delete ne hoonene wala hai is salse to itna dhyaan rakhye ga liekin joh abhi bachyo nne 12th exam diya hai aur mst ct exam dene jare hai hai to unka usi pattern siya ga joh 25% reduce topic tha to joh abhi mst ct exam dene wala hai to unka reduce topic ke hesaap se hi ane wala hai thik hai kitna doubt clear aap loge ka kitna doubt clear okey superb jabardast by thousand log ao pahle yaar thousand log ao thwa energy badao mera thousand log ao pahle kare loge ka re pahle kare pahle sabao hai hai her jaga peyar sko share kar do jaha bhi aap rhette ho jaha par bhi aap active ho har jaga pe lecture ko share maro pahle fata pahle hr jaga pe lecture ko share maro dho kandir andi ko dhe rame ko dhek liya abtik mahi nne usko imagination kurta ta te lekin aaj mahi ne vaastavikta meh dhek liya ho sachi be patao bohut fannie karakter mahi nne dhekha hai ae ae bachcha hai ae ding uska nama e russi case russi case russi case nahe mujhe personally andia bandira ka naya version v找 a very bir version literally bhoot hi acha dhikhaa mujhe kan dhe bhai mind flowing dhikh rhai yaya india bhaut naughty dhikh rhai और बांडिया बहुत फैंटास्टिक दिख रहा है आंडिया बांडिया और कांडी जो मेरे स्पेशल पावर्स है आज मैंने उनको देख लिया है I am very happy कि भाई वह कितने अच्छे करेक्टर से या और रुषी केस ने कितने अच्छे करें बताया है थाइं की रुषी केस लवी बेटा बहुत अच्छा आपने मिचे टैक किया भी मिने देखा था तो I really like that super mind-blowing बहुत अच्छा लगा तीक है आपने दिखाया है आप लोगों से टैक करें बहुत मज़ा आता है लाइक जैसे अपने दोस्तों को शेर करो लेक्टर के बारे में बताओ आपलो फटा-फटा कि जादे जादा बचे इस फ्री लेक्टर का फाइदा उठा पाए बहुत मज़ा आया स्पेशल पावर्स को देख क्या बरी स्पेशल पावर आंड्या वांड्या कांडी ठीक है तो मैं कल्लू दिख रहा हूंगा उसको इग्नोर करिएगा पैसे में कल्लू हो नहीं ठीक है लेकिन विकॉस आपनो लाइट इफेक्ट यहां पर लाइट नहीं कर देंगे तो समझ में आ रहे हैं अगला रेक्टर नहीं हो पाएगा कि ओके कि मज़ा आगे गाइस चलो स्टार्ट करतें आगे यस यस सब्लों टैक सब्लों टैट्व टैट्व यह भाई टैट्व का डिमांड आ टैट्व यह अभी टैट्व मेरा अंडर प्रोसेस में वर्किन प्रोग्रेस यह आपको एक हपते बाद काफी अच्छा दिखेगा जब जा बर्दस जा बर्दस जा बर्दस चलो स्टार्ट करें बड़ा सुपब ओके ओके तो नाइस वाइस नहीं आ रहे हैं सम्वन सेंग दैट्वाइस नाट कमी टैट्व पे क्या लिखा है टैट्व को जो कि भाई मैं महादेव जी का भगत हूं तो इसमें महा मरित्यूंजय मंत्र लिखा है महा म्रित्यूंजय मंत्र लिखा है तो मैंने भोले नाथ को पहलाओ adviser ऊपने प्रस्ट spectrum पने भोले कीसी सब्सक्रें वाला सब देटी कर से प्रिंस्पल और्प रिवर्स व्यर्ज़विकु आपको समझा अग् डिद यू अंडर्स्टेंड दप्रिंस्पल और रिवर्सबिलिटी डिद यू अंडर्स्टेंड क्या आप लोग को समझा बच्चो ओके यह वाला समझा आप लोग को ओके गजब ठीक है करें जो आगे पढ़ते हैं है आज आगे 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 हमारा आता है काइस निव टॉपिक कि आइए पश्कृण दिख रहुगा ठीक है अनुसर स्क्रीन दिख रहे हैं ऑके गजब तो स्क्रीन पे में पहला लखता हूं मैं रियल एंड apparent depth यह हमारा topic है real and apparent depth real and apparent depth इसका formula होता है इसका formula होता है mu is equal to real depth upon apparent depth rd मतलब real depth ad मतलब apparent depth mu मतलब यह आपका होता है guys this is what यह refractive index बताता है and real depth upon apparent depth यह आपका formula होता है real and apparent depth due to reflection अब बहुत बच्चे को यह नहीं पता होगा real depth क्या होता है and apparent depth क्या होता है बच्चा आपको बताओ कभी अगर आप लोग swimming pool में जाते हो picnic मनाने के लिए ठीक है अगर आप गए होंगे तो अगर आपने swimming pool में देखा होगा तो swimming pool क्या होता है उसका जो पानी रहता है swimming pool में blue पानी ठीक है जिसके वैसे क्या हो जाता है कि वहां पर ऐसा कुछ होता है कि the scene ऐसा होता है कि मतलब अगर आप उसको ऊपर से देखोगे swimming pool को तो अगर ऐसा आपको कभी कभी लगता है कि भाई यह swimming pool बहुत ही मतलब मतलब उतना depth नहीं जितना कि अपने को लग रहे है अपने को लगता है कि बहुत ही मतलब कम depth में और यह सोच कि आप क्या कर देते हो उसमें उड़ी मार देते हो तो आपके आपके साथ क्या होने पता है आप डूबने लगते हो पचाओ पचाओ लाइक बचाओ सम्धिंग ऐसा होने लगता मतलब आप वहां पर डूबने लगते हो पहले आपने जब उसको आपजर्वेशन किया था तो आप ने देखा था उतना ज्यादा डेप्ट नहीं दिख रहा कि मतलब रियल में होना चाहिए लेकिन अब कूद गए तब आपको पता चला भाई यह बहुत ज्यादा गड़्डा था और अपने को लगा कम गड़्डा है सोच कि हमने क्या कि हमने गुलाटी मार दिया उसमें कूद गए और बाद में आप डूबने लगते होगर आपको स्विमिंग लगता है नोगने नहीं आता है तो और हमीं लगता है कि इसका गहराई कम है कम है कि अधितना बहुत ह्तना और चोuito पड़ जाता है ठीक है जबहूं ड़ब आ उसके नंदर के जाते हो तो इसलिए बोल रहें थोड़ा सा याच पर्ताल करके उड़ी मारने तो अगर आपने नहीं जाज पर करता है क्या मैं टर करता है पर जाता है आपको लगेंगा बड़ा पानी के इंदर के अंदर यह आप ध्यान दीज़ेगा जैसे के आप तो यह मालों आपका swimming pool है ठीक हैं और यहां पर आप यहां मालों यहां पर आप खड़े हो अपना आंड्या वई खड़ा आपना अंड्या वई खड़ा है लेकिन यह सोच के घया और पानी में कूद गया ठीक है Cola पानी की गहराही बहुत कम आपन बड़े आराम से कूद के नहा सकता है ठीक है लेकिन वाइस था तो पता चलब गारा इतना जादा था इतना गारा था ठीक है तो यह उसको लगा कम डेप्थ है इसले से कूद गया था उसको तैरने नहीं आता था लेकिन रियल डत कुछ और था जिसके वैसे डूबने लगा तो अइसा कुछ होता यह थ्यान रखेगा रियल एड अपैरण लेकिन यह किसके वजह से होता है यह जाब हम सामने खड़े हैं तो सामने हमें क्या होता है हमारा जो साइज रहता है छोटा नजर आता है लेकिन अगर हम क्रॉस में देखें अगर आप यहां से यहां पर देखोगे तो आपको बड़ा साइज देखोगे तो आपका अपेरेंट क्या रहता है कम दिखाई देता है यह आपका हमें लगता है कि यह कम गहरा है लेकिन होता जादा गहरा है हमें कम गहरा दिखाई दिखाई देने का वज़ा क्या होता है reflection of light reflection of light के वैसे हमें observation में ऐसा लगता है कि कम गहरा है लेकिन वास्तिविक्ता में जादा गहरा रहता है यह चीजे के ऊपर भी आपके एक्जाम में question पूछ सकता है और उस question को tackle करने के लिए बच्छा पाटी मैं आपको एक formula बता देता हूं यह formula बच्छे से learn कर लिजी आपके exam में अगर ऐसा question आएगा और रियल डेप्ट अपैरेंट डेप्ट रिफ्रेक्टिव इंडेक्स तो आपको पूछेगा अगर आपके exam में ऐसा हो सकता है आपको दोनों वैल्यू दिया जा सकता है बोलेगा रिफ्रेक्टिव इंडेक्स तो कुछ भी हो सकता है लेकिन यह formula याद रखिएगा ठीक है यह यह formula याद कर डाला मतलब लाइव जिंगाल आला और सीटी को भाई उखा डाला ठीक है मतलब आपके लिए सीटी बहुत इजी पढ़ जाएगा अनशुर गाइस कि इतना समझा आप लोग को कि इतना समझा ओके रामचारी वाइन कुछ भेज रहते हैं क्या वाट वाट वस सब्सक्राइब आप लोग को समझा और प्लीज सबके सब हाट भेजो अगर आपको समझा तो सेंद में हाट सेंद में हाट विट फास्ट विट फास्ट विट फास्ट गाइस जबरदस्ट शुपब माइल ब्लूइंग फैबलस मतब सबको समझ में आ रहा है तास ग्रेट शुपब ऑके नेश्ट करते आपन नेश्ट करते हैं ओके नेश्ट करते हैं अब लोग क्या करते हैं और टोटल इंटर्न रिफ्लेक्शन टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन करते हैं टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन करते हैं टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन को मैं प्यार से बोलूंगा तीर क्या बोलूंगा तीर टीर टीर टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन क्या होते हैं टोटल इंट तो जला किए टर्फ जाता है और एक ऐसे क्रिटिकल एंगल प्लेगल जाता है पर यहां पर यह पर सो्टपर में हो जा चाहिं समीडियम से एया करता है सेंडियुम में तो इस सिचो को हम क्या कहते हैं ऑजल मां लो यां पर हमारा इस टोटेक। reflection कब होगा जब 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 रे आफ लाइट रे आफ लाइट रे आफ लाइट देंसर से देंसर से रेरर रेरर ओपर की ओर देंसर मिडियम् से रेरर मीडियम की और जाएगा तब इसके फुल चांसे तो यह मानलो आपका गएट डैंसर मीДयम whenever नीचे आवाअ देंसर मेडिया में ए हमारा देंसर मीडिया अ मिम्या कर देंसर मीडियुम ऐलो डिक अंक गा राया हNU go व्हला राये तो हम्हें कहा चलना एंसर है तो मख सूर्स यहाँ पर कहीन पर है यहाँ असे बीज्वाया है तो पर कर दो क्या होता है अगर माल लो हमारा source of light है और यहां पर क्या कोई normal ray of light है तो normal ray of light पर क्या हो गया है इसी पर हमारा source of light चला गया तो यह कराएगा यहां से ले कि कराएगा ऐसा कहीं कराएगा ठीक है मतलब यहां पर इसको normal देना पड़ेगा ठीक है तो फिर से सो normal यहां पर ऐसे कुछ ठीक है तो विसको एब क्या आचा कि यह पर आ जाएगा यह थोड़ा सा इसकी उपर आजाएगा एंगल बनाब ना बनाब बना देगा चिक है तो आपका क्या रहेगा और यह आपका कितना हो कितना हो जाएगा 90 डिगरी हो जाएगा ठीक है माल लो थोड़ा समय ने इंगल और बढ़ा दिया यहां से और क्रिटिकल ले लिया थीक है तो ऐसा कुछ हो जाएगा यहां पर क्या हो जाएगा और क्रिटिकल बनाऊंगा और इसके में यां चा जाएगा आपका इनगल बनता था रीचल ऋग्रेखनेटर हो जाएगा और अब मीडियम उपर ना जाके यह फिर से नीची आने लगे मतलब किया हो जाएगा reflect हो जाएगा क्या हो जाएगा एंगल घृतिकल करते जा रहे हैं तो एक ऐसा पॉइंट आएगा जो इंस तो इंस इंगल जो बन रहा हो गिए को जो सीमा है लीमिट उसको पार करके काफिक्रिकल काफिक्रिकल में चला जाएगा तो ऐसा हो जाएगा कि जो आपका रहे उपर जाता था उपर ना जाके बेंड की नीचे नीचे ही आजाएगा तो ऐसे कंडिशन का कहते हैं टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन कहते हैं क्या कहते हैं टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन विन रिया ओफ लाइप स्टिंग फ्रॉम देंसर मीलियं टीक है करें तो इसका मतलब हो गया जब रहा इसे जाता रहता है और इसका में अदेता रहता है तो अपर न जाकी नीची आ जाता है तो उस phenomenon को हम कहते हैं total internal reflection क्या कहते है total internal reflection ठीक है इतना ध्यान रखेगा और total internal reflection में जो value होता है critical angle का वो निकानने का formula होता है क्या formula होता है mu equal to one upon sign c क्या होता है mu equal to one upon sign c यह formula आप याद करने बच्चो यह formula आपको याद करना है यह formula याद कर लीजिए यह formula आपको कल के election में काम आने वाला है mu equal to one upon sign c यहाँ पे c जो है आपका critical angle है ठीक है बच्चापाणी याद करने यह mu आपका क्या refractive index होता है तो यह formula से आप total internal reflection में जो आपका critical angle जो बनता है उसका value calculate कर सकते हो ठीक है आप यह formula याद कर लेजिए important है यह formula important है me equal to one upon one upon sign c ऐसा होता है ठीक है this is important formula आपको याद रखना है ठीक है यह आपको थोड़ा सा याद करके लेना important formula है और total internal reflection कैसा होता आपको पता चल लगया हमेशा डेंसल से रियर में light जाता है तो कब ऐसा condition आ जाता है कि जो आपका insulin होना चीए prism ऐसा रहता है क्या रहता है ईसा prism रहता है तक है Prism में क्या रहता किहा है एक अंगल रहता है c a b c इस होते है प्रिजम का रहता है क्या है इंगल रहता है यह pen called this bul begin एंगल क्या कहते हैं इतना ध्यान रखेगा तो अगर आपको याद होगा प्रिजम का फॉर्मला आपने पढ़ा होगा यहां पर कोई सूर्स ऑफ ऐसे जाता था यहां पर टकराता था और टक्रा के प्या होता था था बिस रिस्पेक्ट वेसे नौर्मल आपा ता तो नौर्म बाहर निकलने के लिए फिसल नॉर्मल इसा लगाते थे नॉर्मल इसा खिशते थे नॉर्मल लगाते थे और इसा खीश के क्या होता था बाहर निकल जाता था तो यहां पर क्या होता था यहां पर इंगल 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 दो नौर्मल है एक 很 आपका यह है या आपका normal ओन normal इस ऑंदर के लिएकर ठीक है आपकंडाया इस làते में होगा है जब लाइट ऐसे जाते क्या करते हैं सीधा चले जाते इसे यहां से क्रोस करते थे जो क्रोंस करके हैं एभिगया अगर आपको याद होगा स्कんとष्ट एप प्लस डिल्टा इकोल टूरी प्लस एपखन देचक लीजिएगा एक फॉर्म३ आप याद कलिजिएगा ठीक एंडेश्टोड और यह फॉर्मुला आप यह याद करना यहां आपका ऐससर प्रिजम फॉर्मुला है याद कर लीजिया ठीक है और यह लगता है मुझे लगता है आपको एक्सपीरियंस में सेटी के लिए आपका यह फॉर्मुला काफी इंपॉर्टेंट है यह बोहत कम है लेकिन इसको भी यह बताया गया है तो घवरा ना नहीं है यह दोनों किया होता है से अगर आपको यह फॉर्म्ला दिकाए दिया तो भी यह फॉर्म्ला दिखाए दिया तो भी यह आपको याद करके लेना है इसका में अगर बताने जाओ तो बहुत टाइम हो जाएगा क्वोंकि आपको एक्जाम में इसका तो यहां रहा है तो नहीं होगा तो इसका आपको पता चिल गया होगा कि कैसे आया था अगर 11 का अभी बहुत जल्दी में 11 स्टेंडर का लेक्टे स्टार्ट करने वाला हूं तो इसको बता दूंगा अगर मुझे लेवन स्टेंडर के बच्चे देख रहे होंगे तो इसका जरूरत नहीं है इसका डिटेलिंग फिलार क्योंकि आपको बस फॉर्मूला लन होना चाहिए ठीक है कि फॉर्मूला कहां से आयता अगर मैंने फॉर्मूला लिग दे तो आपको पता होना चाहिए इस आड़को corona अगर आपको प्रिजम है तब का यह फॉर्मूला ठीक है अगर आपको प्रिजम कैसा हो गया कि थी प्रिजम हो गया कि दिं प्रिजम प्रित्त हो गया चोंटा ओ घींडी comment चोटा फॉर्म तो चोटा प्रिजब्स बच्छों एक ट्राइंग्लर का क्या रए त्राइंट ऐसा ग्लास रहता है तो सिर्य होता है त्रह वैज अलग त्रहर से कहाते है तो अगर दिंगल अगर आपका छोटा रहेगा तोAI कहते है कि kindness में जो डेविएशं होता है देविएशन थेडाति थीन बित hm our video यह आपके एकजाम में आ सकता है डेविएशन थ्वू थिन प्रिजम यह आपको एकजाम में ऐसा पूछ सकता है इसका फॉर्मुला होता है डेल्टा is equal टू थेक है डेल्टा is equal to Mio, minus one यह आपका आपको क्सक्राप Anda करना है किसके लिए अगर आपका कैसा है तो इसमें आपको टल् 있다는 कितने एंगल पहोता है तो आपकोल इकोल एंगल के बाहर ने कि तो बताता है तो आपको यह फामला क्या कर लिजिएगा एक लाइब से इमपॉर्टेंट इसक्राइब मैं अगला पड़ते अगला होता है अगला टॉपिक हमारा अगला प्रपिक एक होता है आपका dispersive power क्या होता है dispersive dispersive power होता है यह भी आप याद कर लिजेगा dispersive power dispersive power को हम omega से denote करते है और यह क्या होता है delta v minus delta r होता है delta v minus delta r upon delta y होता है यह आपका dispersive power होता है यह आपका dispersive power होता है इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं लिख सकते हैं, we can write this, a mu v minus mu r upon a mu y minus 1, ऐसा भी लिख सकते हैं, ठीक है, आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, इसको इसके जगह पर इसके जगह पर ऐसा इसके जगह पर ऐसा लिख सकते हो, ठीक है, ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है, तो इसको गोलते हैं, ऊपर जो होता है, angular dispersion रह यहां कित तो इसका जो रहता है वह यह प्ता शु करता पावर क्या बताता है बहुत बच्चों को नहीं पता होगा dispersive power क्या बताता है तो ये क्या बताता बचा पाटी dispersive power क्या बताता है ये ये क्या बताता है ये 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 बताता है की prism की ताकत क्या है और कितना लाइट का डिस्पर्शन कर सकता है कर सकता है यह आपको क्या करना बच्छो ध्यान देना है इस वाट यहां तो remember it what I'm saying here dispersive power it means what what I'm saying here dispersive power is nothing but what this tell us यह यह बताता है कि जो प्रिस्म हमने लिया है whatever prism that we have considered ठीक है जो प्रिस्म हमने consider किया है उसमें क्या ताकत है उसमें अंदर क्या ability है किस चीज़ की ability light को disperse करने की ठीक है कुछ कुछ प्रिस्म ऐसे रहते हैं जो light को बड़ी आसाई से disperse करते हैं और कुछ ऐसे प्रिस्म रहते हैं मैं आइडियर या नौट एबल तो disperse light clearly and properly so what I'm saying here dispersive power it means that the light ability for the dispersion मतलब prism की ताकत क्या है light को disperse करने की disperse मतलब light को ऐसे ऐसे फैलाना light को उसके अलग-अलग color में क्या करना अच्छे से क्या करना मतलब divide कर देना जैसे कि मैं बता देता हूं माल लो यह आपका बेटा क्या this is what the prism this is the prism and मैंने यहां से इसके उपर what I'm saying here इसके उपर मने कोई ray of light इसे incident किया है तो ray of light इसके उपर जाने की बाद कि कितने colors में क्या हो सातों color को अच्छे से visible दिखाता है मतलब इसका ठैश रहोई है भाऌफार बहुत हाड या मतले हैं इतना आप करना है ध्यान देना है दिंड़ियों इडिसफ़ो पाहर मतलब होता है कि कोई दिडाये कि ताकत है जो लाइट के colors को divide करने का अगर यह properly 7 form में आपको पता है light में 7 color होते हैं कितने color होते हैं तोटल 7 colors कौन-कौन सा color थे बच्छा पाटी, you know that क्या आपको पता है, yes क्या होता है विभिग्योर वी आई बी जी वाई ओर वान तूट्टु थी फोर फाई शेख सेवन है टोटल सेवन कलर सोते हैं अगर वहां पर प्रिजम ने साथ कलर को अच्छे से डिस्पोजिशन कर दिया है मतलब इसका डिस्पोर्शिव पावर भाई बहुत स्ट्रॉंग है अगर सातों कलर प्रॉपर्ली विजिबल नहीं आ रहें बलरी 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 अच्छे से नजर नह ही नहीं है उसके अंदर डिस्पोर्शिव पावर कमाल की नहीं है अगर कमाल का डिस्पोजिशन पावर रहेगा प्रिजम में तो भाई ले भारी उसमें जो कलर का डिवेशन होगा बहुत कमाल का होगा और हर कलर आपको विजिबल होगा बहुत अच्छी से दिखाई देग मतलब colors का क्या हो जाएगा बच्चों पार्टी वह आप पर अच्छे से division हो जाएगा उसको हम अच्छे से क्या कर सकते हैं identify कर सकते हैं सब को समझा है वही understood guys understood okay super correct good fire do it first okay if you understood this topic please send me heart do it first if you understood this topic please send me heart yeah I'm waiting for your heart do this yes that's up super me both are now guys I'm very impressed of copies of support career understanding all the topics that's a very important off for msd exam carry other it access is sub topic clear all right or coffee catchy how can I see it again so I'm very much sure that you are cleaning all the topics properly now I'm going ahead आगे बढ़ते आपन अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं ठीक है next topic करते हैं तो I wish कि आपको एक यह आपको clear हो गया होगा लेकिन यह formula आप learn करके रखिए यह formula learn करके रखिए कल आपको काम पढ़ेगा यह formula भी करके लगा यह दो कि अप्रीइसन ऐसे आअ प्रिजम परिजाम है रखिए मेसा अगर गापर करना है डिवेट करना है डिवेशन किराना है तो उसका you subscribe क्या होगा टीक है आइस्द उसका important है कल भाई guessing तभी चमकेंगे ठीक है चलो next कि अगला करते हैं आपन next topic clear करते हैं लेंस अगला topic हमारा लेंस अब आते हैं lens में आते हैं lens हमने जो topic बहुत प्यार से खतम कर लिया राइट now अभी hardly 20 20-minute लगेंगे आपके lens topic को खतम करने के लिए ठीक है लेंस टॉपी के लेंस ठीक है हार्ली 20-minutes गाइस ओके नव चैप्र इस बेरी चैप्र इस बेरी वास्ट गाइस चैप्र बहुत वास्ट है लेकिन आपने काफी कम टायम में स्क्वाशिस के लिए करने के लिए पुरा करके लिए प्लीज कोपरेट आस जस्ट आइनिदियो 20-minutes दूट इस फस्ट यह यह इसकान अब राष्पाइस बात रांस बर्ट होता है ठीखेए इसके पाद 2 असरफेस होते है के टो सर्फेस तो तूट सर्फेस कांवतों सिरकल होते हैं। चैसे होते हैं। कैसे होती है। तो मौनाट сторонictन पहला कि ऌर फारेनिके सृफेस। स्पिरडие क्या कि लिशतर है। नीट कि ट॥ेजन परेंके समें अथ होते है तर्सेट न tiछ मार्धा टाफ सेखें। खरोगे दिशमतिते हैं। कुले है वह सबलकोते हैं.. एक हो से मी होता है.. तू टाइप से स्दॉल। समय मह यू मार्केटियो में आपको कितने टाइप से मिलेगा.. पहला ये निष बचा.. फिस्ट यек आपका.. First type you can write here Conqueue Lens First kya hai Conqueue Lens and second kya barcha Convex Convex Lens hai इतना ध्यान दिजिएगा tō Lens की क्या पहचान? बताओ Lens की क्या पहचान? Lens की क्या पहचान? Lens बोले तो Transparent Medium Lens बोले तो 2 Medium तब 2 surface एक दोनों कैसा होना चाहिए, Sparical होना चाहिए, एक होता है क्लोपकियों मतलब क्या होता है रोडोडों कही होता है क्यों क्यों कैसा ना यह कौन क्यों हो गया मतलब डेस और स但 या अंदर से इस is the this is conq this is conq they get I'm I'm this I'm say what is the converse converse kaisa dikta hai converse kaisa dikta hai to you know kele ka sep aisa bana lene ka I'm just drawing the image here aya se aap aisa chanda maho banalo aisa ya phir kuch aap aisa you know banana yeah why sa sep ka lene ka this is what convex convex guys convex me kya hoota hai uthela this is what gandhela this is uthela this is what my trick so aap kaisa kare saakta hai joh upar ka portion agar aapka kya ubhara huwa hai thik hai wu aapka convex ka sep deta hai aur joh anndar se kya arda depth nahi ta depth whos kya deta hai aapka conico ka sep deta hai anndar se depth anndar se anndar se depth yeh trick thay aap dhyan dhyaan dhya hai bachyo confused ho jate hai oopar se ubhara oopar se eiche ccao to try those to word of the了 okay ौकिए अन्य हमें थोड़ा सा उठेला थोड़ा सा उठेला है a a a uberthas a को थेला आपकी वासम बात करा हो हूं थोड़ा सोखिंति इसमझ बात कर रहो हूं तो यह है कॉने केव हैं तो भाई आपको साहिब डोड़न सब्सक्राओं अंव को पैचाना है दो लेंसर ना मारकेना में समयकल्हीस होतें एक होta है एक होता है कॉन के एक होता है कॉन वेस्ट यह दुनों आपको क्या करना है पता करके लेना है ठीक है और डिटेल में जाते हैं और डिटेल में जाते हैं अगर डिटेल में जाते हैं आपको पता है कॉन के बहुत से टाइप्स होते हैं कॉन के बहुत बच्चे लोग है और कॉन सबस्क्राइब कर ने ृट歹म ओष्ट्टा आपकर डिवां इस्तिमाल के जातें तो आगे देखते हम लोग जम्धर देखतें प्छापाटी झाल जम खर सकते हैं तो आई डिफेक्स आपको पता गैस आई डिफेक्स मतलब आखों से जुड़ी समस्या है जो अक्सर ज्यादा तर जो ओल्ड परसन होते हैं जो बुजुर्ग होते हैं ठीक है जो बुजुर्ग आदमी होते हैं बुजुर्ग औरते होती हैं लेकिन यह मुसली उन्हें के केस में ज ज्यादा प्राई करने फाल्तु चीद देखने का नहीं इससे क्या हो जाता है आपको यह समस्या ना हो अच्छा समस्या क्या है समस्या समस्या का नाम है मयो पिया अगर आपको आइएटंध हो गया आईद अगर आपको ने पिया लेकिन बहुत बढ़ाइक तिन पनाव क्या सकता है तो आपको क्या चीये लेकिन लेकिन यह प्या हो जाएगा आप लोग क्या जाएगा चिसमिस होते हैं पहले पिया करना मायू प्या क्या है हाइपरमेटोपीआ हाइपर मैटरोपी राजय K1 अश्रप्तिया का नाम है प्रेज बाइयोपीआ क्या पत्कुर प्रेज-बाइयोपीआ तो रहाई कीतनी प्षा प्रितृ कि प्तिन पिंदेटीया पहले कमा कि अक्षंध भी मिप्ञस्वाइण फ्रसका कि midnight hobard इसका पı क्वाइब इसके ॥िन प्रियुमें और चनि मैट्ट्रूपीय मतलब होता है नियर नियर साइटनेज कि इनियर प्रियुमेंट्टी और मतलब होता मायों प्रिक एफ क्या होता यह कैने कि आ क्षार साइटमनेश तीक है अप परेज भायो मतलब दोनों साइटमनेश धोनों एप्रण साइटमनेश कि दोनों मतलब धार दोनों रहत थे प्यार उज्य जब ज्यादा प्यार हो जाएगा प्यासा तो आपको यह बिमारी हो जाएगी कम प्यार रहेगा तो आपको यह बिमारी हो सकती है तो इसको दुरुस्त करने के लिए लेंस का इस्तिमाल किया आता है तो आपको बता देता हूं इस इस बिमारी को दुरुस्त करने के लिए कौन इस लेंस का इस्तिमाल करते हैं अगर यह बिमारी हो गई तो यह बिमारी हो गई तो बाइफोकल लेंस का इस्तिमाल करते हैं और बाइफोकल लेंस में कौन सा लेंस होता है कॉम्बो रहता है कॉम्बो ठीक है कॉम्बो में कौन रहता है कॉन के और भी रहता है कॉन के और प्ल कुछ कर नहीं पाऊगे तो प्रेस्ट अगर आपको हो गया मतलब भाई आपका जिन्दगी घंड हो गया तो आपको इसा करना नहीं है यह अक्सल किसके होता है कुछ बुडबक ऐसे होते गलत चीजे देखके अपनी आग को खराब कर लेते हैं तो आप गलत चीजे मत देखो अच्छी चीज़ी देखो इसके आपका प्रेस्ट बच जाओगे आपको क्यों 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 प्रेस लगानी जुरूत नहीं पड़ेगी ठीक है यह मैंसा ओल्ड क्यों कि क्यों क्यों मतलब माईवपीया होगे इसके अंदौ क्या होगा पता है इसके अगर अगर आपको यह पीमारी मौा मेयोपिया हो गया मेरे पास मैं आपको नजदिक का कि भंट लेकि거든 आपको दूर नहीं देख गा उसके अंदर इसके इसके अंदर क्या होगा आपको दूर का बढ़िया दिख्याईए देघर! शुर्ण से दूर्णा दिखाई नहीं डिकाई देगा इसके अंदर न आपको दूर्णी तो गला चीज मत पकरना अच्छा चीज हाथ में पकरना ठीक है अगर आपको समस्य होंगा तो कुछ भी कोई पकड़ा सकता है और आपको myopia हो गया तो नियर का दीखेगा दूर्ट नहीं दिखेगा अगर आपको hypermetropia हो गया तो दूर्चा दिखेगा कजिंगा आपको आइघ को आएगार से वह संद नी जीएगा यह संद लिज evident तुम्हाइब भाई साफ ठीक है यह चीज अन्रस्टेंदिंग करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है बहुत जरूरी है ठीक है आज और आगे बात करते हैं लेंस का इस्तेमाल कहां करते हैं भूखनी सिंपल माईक्रोस्कोप और कंपाउड मायक्रोस्कोप पा नाम अपनों सुना ही होगा ठीक्थ यह आपने सुना होगा वाक करते सिम्पल प्रोशु खालो बच्चा पाड़ी थोड़ा दो में रुके का ब्रिग लेते हैं ब्रिग मतलब बैट्री चेंज करते हैं आम गेटिंग बैग ओके ब्लीज गाइज वस आई नीड वनली 10 मिनिट्स लास्ट चैप्टर काफी बड़ा है यार चैप्टर काफी बड़ा है काफी एक्तम खतरनाक है ओके डास ग्रेट प्लीज गाइस सब लोग अगर आपको टॉपिक समझ में है प्लीज सेंड मी हार्ट पर्स्ट आपका हार्ट में अंदर के कंचना को जगा देगा आंड्या वांड्या भी फॉर्म में आजाएंगे कांडी को भी लिए आऊंगा सेंड में हाट फॉर्स जल्दी दू इस फेवर जल्दी से करके बताओ सथ्ग्णा आओ कि एल्द ग्यांस को बताओ आओ रधी कर्या आओ पर्सफब्ड जा ए budभ आ आओ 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 द्स नहीं को तो नौ श्टार्ट करते आगे का सिंपल माइक्रोस्कोप सिंपल माइक्रोस्कोप क्या होता बच्छा पाटी what is the meaning of what is the लफल of simple microscope क्या आपको पता है simple microscope क्या करता है क्या आपको पता है do you know that do you know a second ah simple microscope क्या होता बच्छा पाटी यार प्लीज ठोको यार कितना 1.8 के हुआ है ठोको जल्दी बुम्बाइ के खुदा यूटूब के पढ़ाई और आपके ठुकाई बंदी होने चाहिए द्रूट इस फार जल्दी करो रिट फास्ट 1.8 के नॉट गुट मैं हो कि लास्ट वने 10 मिनेट्स पारी भी ने पीलो मजदार टॉपिक्स है ञार के आपने वन बाय एफ वन बाय यू माइनस वन वई ए ओके वह के बता देता हूं एक हो तरह लेंट्स फॉर्मूला जह तरह पर मूला होता है वन बाय एफ एक रिभाइस वन बाय भी 1 माइनस यू लेकिन ये टॉपिक डिलिट है इसलिए नहीं पताया कुछ लोगोते मूठा के आ जाते मतलब टॉपिक नहीं देखते हैं कर लेते हैं कोई बात नहीं मैं बता दिया आपको बड़ा यह है आपका लेंस फॉर्मुला और यह लेंस फॉर्मुला क्या है डिलीटेड है यार ठीक है ने तो यह तो मेरा बहुत इससे मिरेंस फॉर्मुला है मीरेंस फॉर्मुला आपको पते हैं और दि PT थे तो मिरेंस और junior प्लस रहता है और икомने फॉर्मुली में यहां आता है और मैंस फॉर्मुललंत होता है या आपका distance image का होता है या आपका distance object का होता है ठीक है चल लेंस formula delete है यार lens maker delete है reflection from the plane surface delete है मतलब वो काफी कुछ delete है simple microscope microscope simple microscope and बात करते है compound compound microscope simple and microscope पहले से आपको पता ही क्या do you know anything about the simple and my simple and compound microscope anybody's here क्या मुझे बता सकते दोनों में कौन सा lens इस्तेमाल करते का निबडी टेल अरे बाई Microsoft नहीं होता है यार माइक्रोस माइक्रोस्कोप होता है सब्सक्राइब्स पढ़ाना है या नहीं CT के लिए 11 का रिडियो टॉपिक पढ़ाने जुरूत नहीं है सब्सक्राइब्स नहीं आने वाले सब्सक्राइब्स इसके अच्छी बात बताता हूं इसमें वन कॉन्वेक्स लेंश यूस्ट इसके अंदर शब्सक्राइब्स इसके अंदर भारी साथ सिर्द के इसमें होता है अश्में करता है श्म våra्स इसके अब्सक्राइब नसडाइब्स पेकर सकता है इसके रेकिव大 क्या होता है लो होता है लो बजेट हो रहता है ठीक है मैगनिफिकेशन जो होता है मैगनिफिकेशन क्या होता है लो होता है मतलब चीजों को दिखाता तो है लेकि उतना क्लियर नहीं दिखाता है जितना क्लियर यह दिखा सकता है तो इसका मैगनिफिकेशन क्या होता है लो होत ओता है समझता है बहुत हाड बहुत हाड चालो थड करते वाई polarization इसका क्या हो तो ITुए होता है क Trent सकते हैं यह वाच मैकर वाच मैकर a watchmaker used इसको कौन रहा करते यह वास मुझत मेर जो गड़ी बनाता-ध़ी जो घड़ी बनाता देखने आप लोग देखा हूं ज्वड़ी बनाने का काम करता है अव्शोटा सा माइक्रोस्कोप लेता सिंपल वाला इसा अध कि डाल लेता है इस चोटा चीज बड़ा दिखाई देता है तो आप पता कर सकते हो यहां पर तिसले हम देखते हो इसको में इस्तिमाल करते है यूजट इन यूजडारी लाइब लाइब लेपरोट्री मेडिकल लैब जो होता है जहां कि प्रैक्टिकल करते हैं जहां पर हम अंदर लिप कि से लैब में इस्तिमाल किया जाता है और यह simple macroscope watchmaker उगरा जो होते हैं उन लोग इस्तिमाल करते घाड़ी करी के जो सुए होते छोटी-छोटी होती ना उनको बड़े में देखने के लिए इस्तिमाल करते हैं तो यह सब याद रखना है ज्यादा कुछ चीजे मैंने आपको बता दिया ठीक है इसको आद रखिएगा है हमन्स सुने साहिं दैक की स्किन नहीं दिख रहा है साइज बच्चा आप लोग ने था कॉलिटी इंक्रीज करिया प्लीज एक सिकंड मैं कॉलिटी बढ़ा दिता हूं सब्सक्रीन नहीं दिख रहा है ठेंगा हम मैं तो बहुत साफ दिख रहा हूं मैं तो बूरा भी दिख रहा हूं खुसी आपके लिए संदेशा आया है आपके भाईया ने भेजा है चलेगा ना अब भाईया ने फेज़ा है तब क्या फूझ भी चलो सिंपल माइक्रोस्कोप कंपाउंड माइस क्रूप का जो लपड़ा था दिजॉल्व हो गया आप लोग का ठीक है नउए अगला करते भाई नेक्स सिंपल माइक्रोस्कोप का मैगनिफिकेशन होता है मैगनिफिकेशन चेक करना, बहुता है क्या चेक करना है, मैगनिफिकेशन, and magnification अगर मुझे magnification check करना है तो magnification में क्या करना है भाई साब magnification check करना है तो हम कैसे करेंगे तो मैंसा ध्यान देना distance of image distance of image upon distance of object ऐसा कर लीना इमेज का आपका हो जाएगा वी और distant of object का होजाएगा यू और मैगनिफिकेशन चेक कर सकते हो चाहिए वो simple simple microscope यह फिर compound microscope अगर उसका magnification check करना है तो आप इस formula का इस्तेमाल कर सकते हो इसको याद खर लिजेगा ऐस की from ला दी कहा इसका इस्तेमाल कर के आप कर सकते हो अनक्तूट её Renee लो G दिए ग्रेट κ वेरि गुट या सब को पता है क्या बात है सब को पता है सुपब सर डीपीपी सर डीपीपी ओकी डीपीपी ची अपको आप पता है बाइट डीपी पीका टाइम हो गया देता है आपको एक सेकंड रूकोजरा जट स्केंड just a second now मुशली हमने सब का topic हमने cover करिया guys एक topic और कर लेते हैं एक topic और कर लेते हैं एक topic और कर लेते हैं power of lens power of lens power of lens छो हωνता है p == upon f क्या होता है यह Power of lens पकड़ने का formula है पावर कैसाँ पर-पीक करता है focal length पर-पीक करता है focal length कम रहे तो power जादा रहेगा मान लो QUG यहाँ पर इसके उपर इससे जा रहे हैं और जयाके यहाँ पर्ले किया और हो तो इत्ना नज़्दीक रहेगा आपके पोल से आर आइसे गया है और इस नहोने थोड़ा सा यहाँ बनाः है यहाँ बनाया है तो दोनों focus में focus तो दोनों focus में से किसका focus नजदीक है यह A वाले का focus क्या है B वाले से नजदीक है जिसका focus कम रहेगा मतलब उसका power जादा है समझ मैं इतना समझे आ मतलब जिससे समझे लो कि अगर आपका focal length कम रहेगा तो power आपका जादा है तिक है इतना ध्यान देजिएगा इनुवस्ली प्रोपोस्टन रहे थे बच्चा पाटी इसका मतलब ही होता है power जो होता है लेंस का focal length पर depend करता है focal length आप कम कर दो power बढ़ जाएगा ठीक है इतना आप याद कर लीजिएगा कुछ बच्चे मुझे question कर रहे थे sir मेरे को minus में number आया है किसका आख का ठीक है आख का लगाओ तो आप कौंके चस्मा लगाओ कौं क्यों चस्मा लगाना है डॉक्टर आपको कौंकियो ग्लास प्रफर करने के लिए बोलेंगे सर्थ मेरा नंबर नप पॉजिटिव में आया है ठीक है मैं पॉइंट पॉचिटिव में आया है तो आपको convex lens लेंस लेंस के लिए ह होता है और प्लस के लिए क्या होता है कॉन्वेक्स होता है इतना आपको पता होना चाहिए अच्छा इसको पावर को मेजर करने के जो यूनित होता है ध्यान दीजेगा डायोप्टर होता है क्या होता है क्या होता है डायो डायोप्टर डायोप्टर में मतलब डी होता है मतलब उसका उनिट हो तो इसमें पावर को क्या करते हैं लेंस के पावर को मेजर करते हैं ठीक है इतना आपको याद कर ले ना ठीक है अच्छा एक पटा हूं गैस वन तिंग I would like to clear you that कि कुछ चीजा आपको बता देता हूं कि आसाइं साइं कसे थिया है ऒगलैंस में सांट कंवेंशन आपको पता होना ची ठीक है टेगें लेंस में लाश्टापिक नाट आपका लगए गा-6 दो जहां के। लास्ट टॉपिक इसलाष्ट टॉपिक लास्ट टॉपिक फट फट नईज आ इसा आपका आसा रहेगा अगर माल आपका इसा लैंस यहाप इसा लेंट्स यह आपे इसा लोख यह आपका लेंस है तो लेंस का यह लेट साइड रहेगा और यह आपका राइट रहेगा तो हमेशा ध्यान दिजेगा लेंस का लेट में जो वैलू रहता है लेंस का जो लेट में रहता है मैनिस रहता है और राइट में जो रहता है प्लस में रहता है यह आपको याद रखना है ठीक है इतना आपको याद रखेना है जब भी हम लेंस का इस्तिमाल क्रेंगे लेंस में जो डिस्टिंस रहेंगा plus what minus में रेगा और रहाइड में जिटिंस रहेगा supernatural यह आपको पता रहेना है खोड़ कर लिन को तो आपको पता होना झांखे ठीक है उप्पू पॉजिटिव निच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् और हमेरे साथ, distance ठाल टेक है Distance तुल्जर आबस Distance अल्वेस Distance Always Measure Measure from left Left ne yum it is from Pole कह выглядит क्रेंगे, Pole से दिश्टनसे मेजर करें गे कि अधित्र सदे पूल के डिस्पेक्ट में डिस्टंस को मेजर करना रहेता ठीक है ध्यान देजेएं आई इस दひद धेना है क्या कुई इमेज क्네ια की स्थमाल करें के कि एमे स्थमाल करें इमेस के स्थाइब हुष आ इंहाँ और अबजेक़ की दिस्तेंस के लिए हम किसका करेंगे जिन का यहाद रखेगा यह परखेंगा और अतना आपको याद करके लिक्शन आपको बता देथा और इस चीज़ा आपको बता देता हूं कि जब अन्हेंन निकालते है तो सभिषिभा होता है एक normal formula होता है क्या formula होता है पता है one plus d by f होता है क्या होता है one plus d by f इसका formula हम इस्तिमाल कर सकते हैं किसके लिए simple के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं simple as well as as well as compound compound यह भी formula होता है इसको भी learn कर लिजेगा one plus d by f ऐसा फॉर्मला होता है इसको अब याद लर्न कर लिजेगा आपको बता हूंगा D मतलब क्या होता है F मतलब focal length होता है और D मतलब total length होता है image का या फिर object का उस situation के ओप depend करें मैं आपको बता दूंगा कैसे क्या करते हैं लेकिन फॉर्मला भी कर लिजेगा magnification के लिए होता है simple and compound के लिए होता है ठीक है 1 plus D by F होता है ठीक है चलो और कुछ topic बचा है क्या और कुछ topic नहीं बचा ठोको या ठोको ठोको जल दे फड़ावा ठोको पहले कि तू कर दो तू कर दू कि अच्छा चलो खतम हो गया है lecture खतम lecture खतम लेक्चर खतम लेक्चर खतम बताओ कैसा गया lecture आज का एक वर हाट भेज़ो जड़ा आज यह गाइस एक short revision था this was the quick revision जो हमने लिया है quick revision लिया है हमने इस तरह से lecture नहीं लिया है कि आपको board exam में लिखना है हमने बसे रिवाइस करवाया आपका formula revise किया concept revise किया ताकि जाओं कर इसका mcq solve करें तो आपका concept clear रहे formula learn रहे ठीक है I hope कि आपको समझा होगा लेकिन आपको एक काम और करना है lecture फिनिस होने के बाद आपको comment box जो रहेगा आज का lecture फिनिस ले जम live session इंडी कर देंगे तो comment जरूर करना है अपना प्यार महबत बताना है और आज की lecture को सब को share कर दो ठीक है सब बहुत अच्छा लगा टैक की आप लोगों ने ऐसे अंडिया वंडिया कांडी से लेटिट हमेसा information पाने के लिए कल mcp करने में आपको वास्तिविक्ता में मज़ा आएगा तो इसको रिवाइज करने चैप्टर काफी बढ़ा था इसके अंदर तीन टॉपिक थे रिफ्लेक्शन था रिफ्लेक्शन था और इसकी बाद आपका लेंस था ठीक है तुर यह हमने काफी कुछ कुछ कवर किया ह इसलिए मिराज हो गया लगया इन बहुत कुछ चॉपिक डिलीट था उसको झाल नहीं किया है ठीक है तौइक इसको आप इगनौर करियेगा तैकर जितना भी किया बहुत मज़ेदार की अन्दम ले के लिए हग के लिए ठीक है आपको यह लिए मजया होगा और में जिरू झाल झाल